Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty कल के सेशन में क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। सो, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि BankNifty अगर 32,500 के ऊपर जाता है तो हमें अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है, और अगर गैप डाउन ओपनिंग हो रहा है या फ्लैट ओपनिंग हो रहा है तो हम लोग शॉर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। आज अगर आप देखो गैप अप ओपनिंग हुआ, Nifty भी 14,500 मैंने आपको लेवल बताया था कि 14,500 के ऊपर एक अपसाइड मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है, और दोनों ही इंडेक्स में Nifty BankNifty में काफ़ी अच्छी बाइंग हमें देखने को मिली। पहले हम लोग Telegram चैनल के मैसेजेस देख लेते हैं और उसके बाद में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty के लेवल्स कल के सेशन के लिए। सो ये प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप है, हमारा प्राइवेट ग्रुप है। यहाँ पर मैंने आज सुबह मॉर्निंग में BankNifty सेल दिया था और कॉल भी सेल दिया था, क्योंकि तभी BankNifty 32,500 का लेवल क्रॉस नहीं हुआ था और 32,250 के आसपास ट्रेड कर रहा था। पहला ही कैंडल इसने बेरिश कैंडल बनाया था, इन्वर्टेड हैमर, और एग्रेसिव सेलिंग हमें देखने को मिला था पहले ही कैंडल में, फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल में। तो हम लोगों ने ये सेल दिया था। उसके बाद आप देख सकते हो BankNifty फ्यूचर वाले ट्रेड में स्टॉप लॉस हिट हुआ और BankNifty का जो कॉल सेल ट्रेड दिया था उस, उसमें भी स्टॉप लॉस हिट हुआ। तो मॉर्निंग में हमारे दो स्टॉप लॉस हिट हो चुके थे, BankNifty फ्यूचर सेल और BankNifty कॉल सेल। उसके बाद मैंने दो मैसेजेस किए 10:42 को, आप देख सकते हो यहाँ पर aggressively started selling 32,300 puts and 32,200 put in Bank Nifty as per the risk appetite. तो मैंने ये जो पुट ऑप्शन है ये एग्रेसिवली शॉर्ट करना स्टार्ट कर दिया। क्यों स्टार्ट कर दिया? क्योंकि BankNifty ने 32,500 का लेवल क्रॉस कर दिया था। और उसके बाद मैंने एक और मैसेज दिया, Nifty possible today 14,600 620 levels. ये मैंने मॉर्निंग में 10:45 को मैसेज कर दिया था, आप देख सकते हो यहाँ पर। तभी Nifty चल रहा था 14,560 के आसपास। तभी मैंने मैसेज किया था कि 14,600 620 लेवल्स आ सकता है Nifty में। और यहाँ पर आप देख सकते हो 12 बजे के आसपास Nifty ने हाई बनाया 14,618 और जो हमारा टारगेट था वो अचीव हो गया। और BankNifty भी उसके बाद ऊपर गया 32,650 700 तक। और BankNifty में जो हम लोगों ने एग्रेसिव पुट सेल किए थे उसमें भी काफ़ी अच्छा पैसा आया। तो मॉर्निंग का जो लॉस था वो कवर हो गया और उसके बाद हम लोग प्लस हो गए, प्रॉफिट में आ गए, क्योंकि BankNifty हम लोगों ने एग्रेसिवली पुट सेल किया था और, और Nifty में भी हम लोगों ने पोजीशन लिया था 14,620 तक के टारगेट के लिए। उसके बाद मैंने स्टॉक ऑप्शन जैकपॉट ट्रेड भी दिया था, टीवीएस मोटर 600 का कॉल बाय वन रुपीज सेवेंटी पैसा में, ये मैंने दिया था 138 को और इसका टारगेट मैंने दिया था 3, 4 एंड 5 प्लस। मतलब ये हमारा private group premium traders group में हम लोगों ने स्टॉक ऑप्शंस के भी ट्रेड स्टार्ट किए हैं। तो हम लोग ऐसे जैकपॉट ट्रेड देते हैं रिजल्ट बेस्ड। सो ये टीवीएस मोटर का 600 का कॉल हम लोग ने बाय दिया था। टीवीएस मोटर का कॉल जो बाय दिया था वो वन रुपीज सेवेंटी पैसा पर बाय दिया था। और उसके बाद आप मेरे मैसेजेस देख सकते हो 3.90 का इसने हाई बनाया सवा दो बजे के आसपास, यानी ऑलमोस्ट एक घंटे में ये कॉल डबल हो गया, डबल से भी ज़्यादा हो गया। एक रुपया सत्तर पैसा में मैंने बाय दिया था और तीन रुपया नब्बे पैसा तक ये जाके आया है। और यहाँ पर आप क्लोजिंग भी देख सकते हो, ये कॉल का तीन रुपया सत्तर पैसे के आसपास ही हुआ है। सो मॉर्निंग में जो लॉस हुआ था वो हम लोगों ने कवर करके नेट ऑफ में हमने प्रॉफिट कमाया है राइट टाइम पे पोजीशन रिवर्स करके।
तो आपको पोजीशन रिवर्स करना आना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ट्रेड में फंसने के बाद में आपको राइट डायरेक्शन में ट्रेड को रिवर्स करना पड़ता है, ये आपको सीखना पड़ेगा अगर आपको एक अच्छा ट्रेडर बनना है तो। और ये हम लोगों ने पोजीशन जो रिवर्सल किया था ये pure and pure open interest data analysis के हिसाब से किया था। लाइव मार्केट में मैं डेटा एनालिसिस ट्रैक कर रहा था ओपन इंटरेस्ट का, Nifty एंड Banknifty का, और उसके हिसाब से मैंने पोजीशंस को शिफ्टिंग किया। अब हम लोग एनालिसिस करते हैं Nifty एंड Banknifty कल के सेशन में क्या लेवल्स पॉसिबल है। क्लियरली यहाँ पर देख सकते हो इसने जो ट्रेंड लाइन है वो तोड़ दिया है, इसके ऊपर क्लोज हुआ है और एक काफी अच्छा ग्रीन कैंडल हमें देखने मिला है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस जरूर है 32,800 900 के आसपास, यहाँ पर आप देख सकते हो एग्जैक्टली इस लेवल के आसपास एक रेजिस्टेंस जरूर है। कैंडल का आया 32,899 यानी अप्रोक्सीमेटली 32,900 के आसपास रेजिस्टेंस जरूर है। अगर 32,900 के ऊपर ओपन होता है, गैप अप ओपनिंग होता है, तो वापस हमें एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकता है और 33,000 के ऊपर हमें शार्प शॉर्ट कवरिंग रैली देखने मिल सकती है। सो कल ओपनिंग कहाँ पे होता है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर फ्लैट ओपनिंग होता है तो आपको प्राइस एक्शन के लिए वेट करना पड़ेगा और 32,900 के ऊपर जब जाता है, सस्टेन करता है, तब हम लोग बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। गैप डाउन होने के चांसेस बहुत कम लग रहे हैं क्योंकि काफ़ी अच्छी बाइंग हमें देखने मिली है सेकंड हाफ में। और इंपॉर्टेंट बात यह है, बाइंग होने के बाद लेवल्स जो है वो सस्टेन हुए, क्लोजिंग तक सस्टेन हुए, that is a very good sign. Gap up हो सकता है या फिर फ्लैट ओपन हो सकता है, लेकिन जो मोमेंटम है वो अपसाइड है, तो आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है। ये Banknifty का 15 मिनट का चार्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हो इसने ये पूरा गैप जो है ये गैप फिलअप कर दिया है। अब अगर ये लेवल के ऊपर निकलता है, 32,900 के ऊपर निकलता है, तो ये 33,000 भी जा सकता है और 33,500 तक भी जा सकता है। सो 400-500 पॉइंट की रैली हमें और देखने मिल सकती है Banknifty में अगर 32,900 के ऊपर सस्टेन करता है। 32,900 के ऊपर हम लोग इसमें बाइंग कर सकते हैं 100-150 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ में 33,500 तक के इंट्राडे टारगेट के लिए। अब हम लोग एनालिसिस करते हैं Nifty. लगातार मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया कि Banknifty काफी ज्यादा स्ट्रांग लग रहा है एज कंपेयर टू Nifty. आज भी अगर आप देखो Banknifty 500 पॉइंट रैली हुआ है और Banknifty में एक शार्प अप मूव हमें देखने मिला। Nifty अभी भी ये लेवल के आसपास फंसा हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है और ये लेवल एग्जैक्टली यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करेगा। लेकिन आज जो बाइंग हुई है वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बाइंग हुई है, क्लोजिंग भी काफी अच्छे लेवल पे दिया है। 14,690 ये लेवल है, 14,690 के आसपास एक छोटा रेजिस्टेंस है। अगर वो क्रॉस कर लेता है Nifty तो 14,750 और 14,850 ये लेवल्स भी हमें देखने मिल सकते हैं Nifty में। तो आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। कोई भी इंट्राडे डिप मिलता है 14,620 के आसपास बाइंग करना चाहिए, 50-60 पॉइंट के स्टॉप लॉस के साथ बाइंग करना और ऊपर में 14,690, 14,750 और 14,850 तक के टारगेट के लिए हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं। ये Nifty का 15 मिनट का चार्ट है और ये जो गैप था ये फिलअप हो चुका है आज। 14,660, 670 के ऊपर निकलता है तो वापस हमें एक अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकता है 14,750 तक। यहाँ पर आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल के पास में क्लोज हुआ है। यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस लिया था ये लेवल के आसपास, एग्जैक्टली ये लेवल के बाद ही हमें गैप डाउन देखने को मिला।
और यहाँ पर भी आप देख सकते हो ये लेवल के आसपास ही इसने क्लोज किया है। तो ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है 14,660 670। अगर ये लेवल क्रॉस करता है तो 14,750 तक हमें रैली देखने मिल सकती है और 14,750 भी अगर क्रॉस कर लेता है तो ये जो यहाँ पर गैप है ये पूरा गैप भी फिलअप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और ये गैप है 14,850 तक। तो इसलिए मैं आपको 14,850 तक का टारगेट दे रहा हूँ, 14,690, 14,750 और 14,850। ये तीन टारगेट के लिए हम लोग Nifty बाइंग कर सकते हैं। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, डिप में आपको बाइंग करना है 14,620, 630 के आसपास। तीनों टारगेट हमें इंट्राडे में भी देखने मिल सकते हैं या आने वाले ट्रेडिंग सेशन में देखने मिल सकते हैं। कुछ भी लेवल्स में चेंजेस होता है तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल में बता दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप अलग प्राइवेट ग्रुप है। प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप का कोई चार्जेस नहीं है। अगर आपको प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप ज्वाइन करना है तो उस, उसका डिटेल्स मैंने ये टेलीग्राम चैनल में दिया हुआ है। और ये फ्री टेलीग्राम चैनल में भी आपको ट्रेड्स मिलते हैं, कैश लेवल इंट्राडे ट्रेड्स मिलते हैं जिसमें आप इंट्राडे में दो से तीन हज़ार रुपये कमा सकते हो। ऑप्शंस राइटिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं। तो ये फ्री चैनल में भी ट्रेड्स मिलते हैं और प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप में ज़्यादा ट्रेड्स मिलते हैं। प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप में लर्निंग वेबिनार्स भी मिलते हैं और प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप में stock options result based calls भी मिलते हैं और इन्वेस्टमेंट कॉल्स भी मिलते हैं। और अगर आपको सीखना है derivative open interest analysis live market में कैसे करते हैं, ऑप्शन स्ट्रैटेजी सीखना है यूनिक तरीके से, बहुत सारी ऑप्शन स्ट्रैटेजीज लोगों को पता होती है लेकिन फिर भी वो लॉसेस करते हैं क्योंकि उनको कंडीशंस नहीं पता होता है कौन सी स्ट्रैटेजी करना कौन सी कंडीशन में है और उसमें प्रॉफिट बुकिंग कैसे करना है, एग्जिट कैसे डिसाइड करना है। तो आपको each and every option strategies का एंट्री और एग्जिट दोनों काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया है कंडीशंस के साथ में ये वाले कोर्स में, ऑप्शन ट्रेडिंग लेवल वन कोर्स में। और डेरिवेटिव जो कोर्स है इसमें ओपन इंटरेस्ट डेटा एनालिसिस हमने सिखाया है। और अगर आपको ALGO TRADING सीखना है तो आप ये वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। बाकी जो हमारे कोर्सेज है वो सब लाइव कोर्सेज होते हैं जहां पर मैं लाइव वेबिनार में सिखाता हूँ। और ये जो कोर्सेज है ये सारे रिकॉर्डेड कोर्सेज है। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.